नमस्कार दोस्तों, welcome to my channel social Sewa. देखिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि haryana में BPL राशन कार्ड या कोई भी राशन कार्ड अब किस प्रकार से बनेंगे। देखिए, इस चीज़ का तो आपका आपको कंफर्म हो चुका होगा कि haryana में जो BPL राशन कार्ड हैं वो परिवार पहचान पत्र के आधार पर बनने स्टार्ट हो चुके हैं। इससे पहले क्या होता था कि आपको ऑफलाइन फॉर्म लेना होता था, उसके बाद में उस फॉर्म को फिल करना होता था, फिर सरपंच या सेक्रेटरी मेंबर के आप उस पर हस्ताक्षर होते थे। उसके बाद आपको वो फॉर्म फिल करने के बाद में सरल haryana पोर्टल पर ऑनलाइन करना होता था। उसके बाद में फॉर्म की हार्ड कॉपी आपको खाद्य जो डिपार्टमेंट होता है, जो आपका haryana का फूड सप्लाई डिपार्टमेंट होता है, उसमें आपको जमा करवाने होते थे। उसके कुछ दिन बाद प्रोसीजर के बाद फीस वगैरह पे करने के बाद में आपका एपीएल राशन कार्ड जारी किया जाता था। लेकिन अब haryana सरकार ने एक ऐसा पोर्टल लॉन्च किया है जिससे कि BPL राशन कार्ड भी आपका हाथों हाथ वहीं से जारी हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, अगर आप राशन कार्ड बनवाना चाहते हैं haryana सरकार में अपना BPL ration card, APL ration card, किसी भी प्रकार का आप राशन कार्ड बनवाना चाहते हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ एक डॉक्यूमेंट्स तैयार करवाना है, उसी के आधार पर आपके राशन कार्ड बनेंगे। तो मैं आपको बताऊंगा कि आपका BPL राशन कार्ड किस प्रकार से बनेगा। अगर आप haryana के रहने वाले हैं और haryana में BPL राशन कार्ड का बेनिफिट उठाना चाहते हैं, BPL राशन कार्ड बनवाना चाहते हैं, आप गरीबी रेखा में आते हैं, आपका जीवन यापन गरीबी रेखा से नीचे है, तो आज के बाद आपका BPL राशन कार्ड किस प्रकार से बनेगा, इसके बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, इससे पहले BPL राशन कार्ड बनवाने के लिए आपकी सर्वे की जाती थी। सर्वे में सेक्रेटरी, सरपंच, मेंबर, गांव के मुखिया लोगों से पूछते थे और आपकी इनकम के आधार पर आपका राशन कार्ड जारी किया जाता था। देखिए, आपकी आपसी रंजिश की वजह से भी आपका राशन कार्ड BPL सूची से कटवा दिया जाता था। लेकिन अब दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई भी अधिकारी आपका राशन कार्ड नहीं बनाएगा। आपका राशन कार्ड haryana सरकार के द्वारा डायरेक्ट जो हेड ऑफिस से है वहीं से आपकी सर्वे करके जारी कर दिया जाएगा। तो अब आप अपना BPL राशन कार्ड किस प्रकार से बनवा सकते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको अपना परिवार पहचान पत्र बनवाना है। ppp पोर्टल पर परिवार पहचान पत्र आपने बनवाना है, अपनी family id आपको बनवानी है। और दोस्तों, इस बात का आपने विशेष ध्यान रखना है कि आपको अपने परिवार पहचान पत्र में किसी भी प्रकार की कोई गलती वगैरह नहीं करनी है। तो दोस्तों, अब बताता हूं मैं आपको आपका BPL राशन कार्ड किस प्रकार से बनेगा।
देखिए, आप haryana के स्थायी निवासी हैं और haryana के रहने वाले हैं तो सबसे पहले आपको अपना परिवार पहचान पत्र बनवाना है और उसमें किसी भी प्रकार की कोई भी गलत जानकारी नहीं देनी है। दोस्तों देखिए, वो एक ऐसा पोर्टल है कि जिस पर आपके परिवार का कंप्लीट डाटा होता है और उसी के आधार पर आप भविष्य में कोई फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी प्रकार की scheme का लाभ ले सकते हैं, BPL राशन कार्ड बनवा सकते हैं, किसी भी गवर्नमेंट सर्विस के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। वहीं से आपकी सर्वे होगी, वहीं से आपके परिवार का जन्म प्रमाण पत्र बनेगा, वहीं से डेथ सर्टिफिकेट बनेगा, वहीं से किसी भी yojna का लाभ मिलेगा और परिवार पहचान पत्र पोर्टल के आधार पर आप किसी भी haryana की सर्विस और scheme का लाभ उठा सकते हैं। तो आपको BPL राशन कार्ड बनवाने के लिए आपके परिवार पहचान पत्र में आपके परिवार के सदस्यों की सालाना इनकम एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। दोस्तों, अगर आपके परिवार पहचान पत्र में आपके परिवार की इनकम एक लाख अस्सी हज़ार से ज़्यादा है तो अगर आपका BPL राशन कार्ड है तो वह भी कटेगा। दोस्तों देखिए, सरकार का क्राइटेरिया है कि BPL राशन कार्ड सिर्फ एक लाख अस्सी हज़ार से तक की जो इनकम है उन्हीं व्यक्तियों को जारी किया जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप BPL राशन कार्ड बनवाना चाहते हैं तो सबसे पहले अपने परिवार पहचान पत्र में अपनी जानकारी सही दीजिए और उसके बाद में आपके परिवार पहचान पत्र की इनकम की वेरिफिकेशन होती है। उस वेरिफिकेशन में अगर आपके परिवार की इनकम एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से नीचे है तो आपका राशन कार्ड अपने आप ही haryana सरकार के द्वारा BPL राशन कार्ड बना दिया जाएगा और आपकी, आपका नाम BPL सूची में डाल दिया जाएगा। उसके बाद ही आपका ration card BPL ration card automatic बन जाएगा। तो देखिए दोस्तों, BPL राशन कार्ड बनवाने के लिए आपको कहीं पर भी कोई चक्कर काटने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ और सिर्फ अपने पहचान, परिवार पहचान पत्र में अपनी family id में एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से नीचे अगर आपकी इनकम आपके परिवार की है तो आपका BPL राशन कार्ड अपने आप ही बन जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप haryana सरकार की किसी भी yojna के बारे में, किसी भी scheme के बारे में जानना चाहते हैं और इस प्रकार की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस चैनल पर मैं इस प्रकार की वीडियो डालता रहता हूं। Thank you दोस्तों।